तुम क्या विले, हम ना रहे हम, तुम क्या विले जरूर ही थोड़ी ना है, कि भाई अपनी पेहन की रक्षा करें, आपना मुझसे राखी बंधवाई है, मैंने भी तो बांधी है अनवीर जी, मेरी लिए भी रिष्टा आपके जितना ही बड़ा है, मैं अपसे वाद्दा करती हूं, कि आज से कभी भी किसी भी इंसान को आप आपके जिए ने आज पहली बाहर मेरे वास्ते इन्ना अच्छा तौफा दिया, मेरी जिंदगी का इन्ना फट्डा दिन, और वीरा ने, वो भी बेरंग कर दिया, एक मौका नहीं छड़ती मैंनो नीचा दिखाने का, नजाने कौन से जनम की दुश्मन ही निकाल रहे है मुझ से, रिखा मैंने, जो तेरे और वीरा के बीच चल रहा था, और सिर्फ एक मजाग था वो, हैं, तो क्यों बात को इन्ना बढ़ा रही है, चल, अब बास कर अभी है सब, गुस्ता चड़ दे, मेरी गलत सुन, अब, क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, वगर पूरी जिन्दगी मैं सोचने बैठ जाए ना, तो हम कभी खुश नहीं रह पाएंगे, अब गुजरे वक्त की तकलीफ अगर तू याद रखेगी ना, तो अपने आज को तू चैन से नहीं जी पाएगी, इसी वास्ते कह रहा हूँ, खतम कर ये सबब, जो तेन्नों मिला है, उसमें खुश रहे, और अभी तरी किसमत है, नहीं सान मान उसका, और अपना ले उससे, गुजर, आस्तेवार के दिन ना, अपना दिल खराब ना कर तू ऐसे, आज के दिन तो सब लोग अपने पुराने गिलेशे को मिटा देते हैं, और फिर से प्यार से रिष्टे जोडते हैं, और अच्छा ही होगा कि तू अब वीरा से ना फिर से दोस्ती कर ले, और पहले ज़से, हैं, और अश्मिन मेरा भी तो फायदा है, हैं, मतलब हम सब का, अब हम सब रिष्टेदार है ना, इसी वास्ते, वैसे, अब मैंने तिनू गया आदा तोफानी दिया ना, तो कल शेयर जा रहा हूँ मैं, कुछ लेयाँ तेरे वास्ते, हाँ बीर जी, एक काम कीजी आप जहर ला दीजी मेरे वास्ते, वही ठीक रहेगा, कुछ न, मरी कल तो सुन, किसे समझा हूँ उसे, कभी नहीं आ रही है, रई बार चुकने वाला न, अकड़के खड़े होने वाले से वट्टा हो जाता है, अच्छा है, मुझ तक उड़के तो आएगी नहीं न, और किसी को मेरे हाथ में थमानी पड़ेगी, आएगी नहीं, तो मैं की करूँ, उठके ले ले, हुए, मैं मानू में तरह, और रिष्टदार भी, दंग से कात्रदारी करतू मेरी, और जाओंगे जाही जी के पास, अब ही कह दूँगा, कि तुम मेरे नाल रिष्टदारी दंग से नहीं नहीं बारी, अच्छा, साले, की बलो तुने, की बोले तु, अरे, रिष्टे से तो तु वीर जी का साले ही लगता है न, तो रिष्टदारी बाले नाम से बुला रही थी, क्यों, अच्छा रिष्टदारी निभाई न मैंने, तॉले सहब, असुन, चाय पिला, बगवाज ना कर, एक मिनिट, अलब एक के बता, जाला गरम तो नहीं है, अगी तरीका होता है, उए, बटी देसे पप्पिया मांग रहा था न, डेदी, क्यासी लगी, एलले पकड, तरी बीजी ने अदूद भिचवाया है, तुई ले ले ला, मैरे तुड़ी देर में आता हूं, तू चाहे सो सो जाना, वो, अब पानी ने लेकर रही थी तो बीजी ने बॉटल भिचवाया है, यह की है, तो जाही और तक्य ऐसे सोफे भी क्यो है, जीची रूज यहां ऐसे सोते है, यह रभबा, उन्हें ऐसे सोफे पर सोने में कितनी तकलीफ होती होगी, मैने नहीं कहा उसे यहां सोने के लिए, अपनी मर्जे से अगर वो कुछ करे तो मैं थोड़ी ना मना कर सकती हूँ, बना नहीं कर सकती, पर कम से कम पत्नी का फर्स तो निभा सकती है ना, क्या थे ना, किसी शर्च पे दरवाजे के अंदर आई थी आप, हां? आया क्य कर रही है? पहली आप मेरे वीरची नों बहुत तकलिफ पहुचा चुकी, अब ऐसे उनकी रातों की नीन दी खड़ाप करने दूंगी मैं, कुंचन एक बात याद रखना, कि ये कमरा पहले मेरे वीरची का है, फिर आपका, इस कमरे में जो कुछ भी है वो अब दूनों को बाटना होगा, इस सोफे पर सोने का दर्द भी, इसलिए आज से एक दिन आप सोएंगी और एक दिन बीरची, ताकि रोज उन्हें तकलिफ न उठानी पड़े, मैंनु कि अपनी हाथ की कटपुतली समझ रखा है, तो भी बुला सकती है, उन्हें एक मिनिट नहीं लगेगा तुम्हें घर से बाहर निकालने में, अगर मैंने उन्हें सच्चाई बता दी तो, तुम जानती हो ना, किस सच्चाई की बात कर रही हूं है, सोचो उन्च, अगर इतनी रात को, हमने तुम्हें रहर से बाहर निकाल दिया, तो कहां जाओगे तुम? अगर इतनी रात होगी तु तु सोई नहीं अबता लग? मेरे मेर्जी जब नहीं सोय होंगे, तो मैं कैसे सो सकती हूं चैन से? वह मैं ते बस ऐसी इना अच्छा मौसा मैंना थे, बस सोने ही चा रहा था मैंना, प्रिजी आपको की लगता है? आपको कुछ भी शूट-मूट कहते रहेंगे और मैं मान जाओंगे? आज तक मैने अपसे जो मांगा, जो चा, आपने मेनों सब कुछ तिया अपर मैं आपको कुछ अर मांग देंगे? राकडी, कि अज तक कोई जी मना किये मैंने, तुँ मांगे तो देख जाड भी दे दूँगा, बता, कीचे इदा है, आपकी खुशी वीर जी, कीचे मुझ से बाता कीचे, कि आज के बाद आप खुद को कभी चोटनी पोंचाएंगे, आप जानते हैं, आपकी तकलीफ से मैनू कितनी त क्या तकलीफ होती है, जितनी तकलीफ आपको होती है रॉसे लाघ होना सादर तकलीफ मन पिरजी प्लीज अपनी विराखडी के हाद प्लीज मनों वादा किजे याप काभी खुद को चोटी पोचाएंगे प्लीज वादा किजे ना मैं वादा करता हूँ मैं पूरी कुछ इच करूँगा विराखडी वीरची भास अब अब इस वक्त इस त्याद और कुछ नहीं कह पाऊंगा कुछन तेनो इत्या तकलीफ होगी तू तू अब इस्तर पे जाके सोजा कुछन तू सुन रही है? कुछन रही है कुछन रही है तक तसोगी वीरची मैनू माफ कर दीजिया वीरची अपने चुप रहने का नतीजा वेख चुकी हूं तो बहुत चुप नहीं रह सकती वीरची कुई जरूरी थोड़ी ना है कि भाई अपनी पहन की रक्षा करे आपने मुझसे राखी बंधवाई है मैंने भी तो बांधी है नवीरची मेरी लिए भी रिष्टा आपके जितना ही बड़ा है वीरची मैं आपसे वाद्दा करती हूं कि आज से कभी भी किसी भी इंसान को आपने चोट महीं पहुँचाने दूंगी करेंगी कर दो करेंगी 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि लिए तकलीफ हो रही थी कि तो फिर तुछ सोई क्यों आपे तो एक काम करके तुछ यहां बस्तर पर सोजा मैं सोफे पर सोजा ता हूं कोई जर्वत नहीं ए बहुत आसान हुए तेरे अब और नहीं तेरे आसानों का बुझ और नहीं उठा सकती मैं ताया हमदर्दी देखाने वाला मैंनो अपने हाल पे छड़ दे और अपने आप से मतलब रख प्रोज़ बाला बुला बाला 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 बाइ, तो मैं अच्छा है वीरा कम से कम में नो चैन से सोने का हक है ना? अभाँ अब शाय क्यूं कह रही है अब तक तो चैन से सो रही थी ना? अच्छी अच्छी प्यारी नींद आई होगी, नए नए सपनों भरी, जो सपने अब कभी पूरे नहीं होने वाले हैं, तो चलिए, अब जल्दी से नीच आजे, ये तियार हो के, बहुत सारा काम पड़ा है, सची, अब नींद के साथ साथ घर का काम पूरा करने का भी तो हक है ना, है ना, आपना अराम से सारा काम कीजिएगा, कोई नहीं टोकेगा, मैंनो कुछ देर और सोने दे, हम, बहुत थक गई है, मैं, बदन दर दो रहे मेरा तुझा यहां से, चीन नहीं, मैं वीर जी नहीं हूँ, तो आपकी बातों में आ जाओ, तेड़ी को सीधा करना न मैंनो बहुत चंगे तरीके से आता है, चलो, अब उठो, ठीए, अब ठीक है, कुंजन भाबी, अब ना, बीस मिनट में तयार होके नीचे आ जाई है, अगर आप नहीं आए ना, तो मैंनो लगेगा आपने अपना बाता तोड़ दिया, आप तो जानती है ना, बाता तोटन कि अचेवादे ढ़ं कि 尖ोद कर दोपान ड़ा ढदे जानता हैं जाकी तोटना बदेन से ना, आप कर दोपान बाता है, व स्टाप्लस के ऐसे ही और बहतरी लम्हे लेखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को